नमस्कार, मैं हूं मयूरिका और आप मेरे साथ VNMTV पर देख रहे हैं मुद्दे की बात। लोकसभा चुनाव 2024 के बाद इंडिया और एनडीए में आज पहली भिड़ंत देखने मिली, जिसमें बाजी इंडिया के हाथ लगी। मध्य प्रदेश और बिहार समेत सात राज्यों की तेरह सीटों पर विधानसभा के उपचुनाव के नतीजे आज घोषित किए गए। सभी सीटों पर 10 जुलाई को वोटिंग कराई गई थी। इनमें से कांग्रेस ने चार, टीएमसी ने चार, भाजपा ने दो, आम आदमी पार्टी, डीएमके और निर्दलीय ने एक एक सीटें जीती है। सात राज्यों की तेरह विधानसभा सीटों पर उपचुनाव के लिए 10 जुलाई को मतदान कराया गया था। विभिन्न दलों के मौजूदा विधायकों की मृत्यु या इस्तीफे के कारण ये सीटें खाली हुई थी। इन सीटों में बिहार की रुपौली, पश्चिम बंगाल की रायगंज, रानाघाट दक्षिण, बागदा और पश्चिम कला, तमिलनाडु की विक्रवंडी, मध्य प्रदेश की अमरवाड़ा, उत्तराखंड की बद्रीनाथ और मंगलोर, पंजाब की जालंधर पश्चिम और हिमाचल प्रदेश की देहरा, हमीरपुर और नालागढ़ शामिल रही। मध्य प्रदेश की अमरवाड़ा सीट पर भारतीय जनता पार्टी विजेता बनी है, यहां कांग्रेस पार्टी हारी है। बिहार में जेडीयू को हराकर रुपौली विधानसभा सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी विजेता बने हैं। पंजाब की जालंधर पश्चिम में भाजपा को हराकर आम आदमी पार्टी ने ये सीट हासिल कर ली है। वहीं पश्चिम बंगाल की चार सीटें थी, जिसमें रानाघाट दक्षिण में भाजपा को हराकर टीएमसी, रायगंज, बागदा और मानीकतला इन सभी सीटों पर भाजपा को हराकर टीएमसी ने ये सीट हासिल कर ली है। हिमाचल प्रदेश में हमीरपुर में कांग्रेस को भाजपा ने हराया है। वहीं देहरा सीट पर कांग्रेस जीती है। भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को यहां हार मिली है। नलगढ़ में कांग्रेस पार्टी जीती है और भाजपा का प्रत्याशी हारा है। उत्तराखंड में बद्रीनाथ और मंगलौर की सीट थी जो दोनों कांग्रेस के हाथ लगी है। यहां भारतीय जनता पार्टी और बसपा को हार का मुंह देखना पड़ा। वहीं तमिलनाडु की विक्रवंडी सीट पर पीएमके को पीछे छोड़कर डीएमके ने ये सीट हासिल कर ली है। कांग्रेस ने उत्तराखंड की दोनों विधानसभा सीटों पर जीत हासिल की। पार्टी के उम्मीदवार काजी मोहम्मद निजामुद्दीन ने गंगरौल में 400 वोटों के मामूली अंतर से जीत हासिल की। कांग्रेस ने बद्रीनाथ में भी जीत हासिल की, जहां लखपत सिंह बुटोला ने पूर्व विधायक राजेंद्र भंडारी को 5000 से अधिक मतों से हरा दिया। रायगंज सीट के लिए सभी 10 राउंड की मतगणना समाप्त होने के साथ ही टीएमसी के उम्मीदवार कृष्ण कल्याणी ने भाजपा के मानस कुमार घोष के खिलाफ पचास हजार से अधिक वोटों से विधानसभा का उपचुनाव जीत लिया। इसी के साथ टीएमसी ने बंगाल की सभी चारों सीटों पर जीत हासिल कर ली। कांग्रेस के उम्मीदवार और हिमाचल प्रदेश के सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू की पत्नी कमलेश ठाकुर ने देहरा में 9000 से ज्यादा वोटों से जीत हासिल की। वहीं हमीरपुर विधानसभा सीट पर बीजेपी के आशीष शर्मा ने कांग्रेस उम्मीदवार डॉक्टर पुष्पिंदर वर्मा को हराया। जालंधर पश्चिम विधानसभा की सीट पर आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार मोहिंदर भगत ने सैंतीस हजार से ज्यादा वोटों के बड़े अंतर से जीत हासिल की।
नतीजों के अनुसार इंडिया गठबंधन के दलों ने इसमें शानदार प्रदर्शन किया है। कांग्रेस ने हिमाचल और उत्तराखंड में अच्छी जीत दर्ज की है। वहीं ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी ने अपने गढ़ बचाकर रखने में कामयाबी हासिल की है। भारतीय जनता पार्टी को बमुश्किल दो जीत मिली है। हिमाचल प्रदेश की देहरा और नालागढ़ सीट कांग्रेस ने जीती। हिमाचल की हमीरपुर सीट पर बीजेपी प्रत्याशी आशीष शर्मा जीत गए। उत्तराखंड की बद्रीनाथ और मंगलौर दोनों सीट कांग्रेस के हिस्से आई। मध्य प्रदेश की अमरवाड़ा सीट पर भाजपा प्रत्याशी ने जीत दर्ज की। वहीं पंजाब के जालंधर पश्चिम विधानसभा सीट पर आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी जीते। बिहार के रुपौली में निर्दलीय प्रत्याशी ने जेडीयू और आरजेडी को हराया। अब मुद्दे की बात यह है कि आखिरकार भारतीय जनता पार्टी या एनडीए की सरकार को देश नकार क्यों रहा है। लोकसभा चुनाव 2024 के परिणाम तो भारतीय जनता पार्टी के हक में नहीं ही रहे, उसके बाद ये जो उपचुनाव हुए हैं उसमें भी बाजी इंडिया के हाथ लगी है। एनडीए पर लगातार इंडिया भारी पड़ रहा है और उसकी वजह क्या है, उसकी जद्दोजहद शायद भारतीय जनता पार्टी ने शुरू कर दी होगी। भारतीय जनता पार्टी द्वारा लगातार योजनाओं को लागू किया जा रहा है। दस साल में विकास की राजनीति की बात कही गई है, लेकिन देश के लोगों के गले वो विकास की राजनीति उतर नहीं रही है और शायद इसी वजह से अब देश के लोगों ने इंडिया गठबंधन को पसंद करना शुरू किया है और इंडिया गठबंधन में विपक्ष को कहीं ना कहीं मजबूती देने की कोशिश देश के नागरिकों की ओर से की जा रही है। लोकसभा चुनाव 2024 के बाद से लगातार भारतीय सियासत बदलती जा रही है। अब लोकसभा और राज्यसभा में आमने सामने बैठने वाले सांसदों की संख्या बढ़ गई है। विपक्ष मजबूत हुआ है और विपक्ष हर तरीके से अपने मुद्दे उठा रहा है। वहीं भारतीय जनता पार्टी जो है वो 25 जून को अब संविधान हत्या दिवस मना रही है, यानी आपातकाल 50 साल पहले की जो इमरजेंसी थे कहीं ना कहीं उसी पर देश का ध्यान भारतीय जनता पार्टी केंद्रित करना चाहती है और भारतीय जनता पार्टी की यही पॉलिसी शायद देश के नागरिकों को पसंद नहीं आ रही है। जो बीत गया उसकी बात भी क्यों होनी चाहिए। अब आने वाले जो साल है जिसमें भारत को तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बननी है, वहीं भा, भारतीय जनता पार्टी के पास पिछले दस साल भी है जिसमें उन्होंने काफी काम किया है, लेकिन पिछले दस सालों को भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल याद नहीं कर रही है। और भारतीय जनता पार्टी पचास साल पहले कांग्रेस पार्टी ने क्या किया था, कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस के नेता राहुल गांधी, इसी के आसपास जब भारतीय जनता पार्टी और एनडीए की पूरी सियासत घूम रही है, तब देश के नागरिक भी कहीं ना कहीं नहीं पसंद कर रहे हैं इस राजनीति को। देश के मुद्दों से जो ध्यान भटकाने की कोशिश हो रही है, बेरोजगारी का मुद्दा गुजरात में खुलकर सामने आया, महंगाई देश भर पर हावी हो रही है, महंगाई, बेरोजगारी, अग्निपथ योजना, ये सारी ऐसी पॉलिसी है जिस पर अब केंद्र सरकार पर सवाल उठने लगे हैं। केंद्र सरकार उसके जवाब नहीं दे पा रही है। सरकारी नौकरियां जो है, सरकारी परीक्षाएं जो है, उस पर लगातार सवाल उठ रहे हैं। परीक्षाओं में पर्चे लगातार लीक हो रहे हैं, परीक्षा देने के बाद भी उसके परिणाम सही तरीके से सरकार नहीं दे पा रही है। मणिपुर का मामला है, ऐसे कई मामले हैं जिस पर जवाब देने के बजाय भारतीय जनता पार्टी अब कहीं ना कहीं गलत कदम उठाती जा रही है और उन्हीं गलत कदमों की वजह से भारतीय जनता पार्टी अब पिछड़ती जा रही है। लोकसभा चुनाव में तो भारतीय जनता पार्टी को एक झटका लगा ही था और आज भी जोरों का झटका धीरे से भारतीय जनता पार्टी को लग ही गया है। ऐसे में आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी अपनी सियासत में, अपनी सोच में, अपनी विचारधारा में कितना बदलाव करती है, ये देखना वाकई में दिलचस्प होगा। क्योंकि अगर पॉलिसी नहीं बदली, अगर सोच नहीं बदली, अगर विचारधारा नहीं बदली, तो देश के नागरिक हो सकता है भारतीय जनता पार्टी को पांच साल बाद देश की राजनीति से उखाड़ कर फेंक दे। सोचिएगा जरूर। मुद्दे की बात में आज मे-, मेरे साथ बस इतना ही। वीएनएम के यूट्यूब चैनल को आप देख रहे हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अब तक नहीं किया है तो, और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। वीएनएम का हर अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Facebook पर देख रहे हैं, शेयर कर लीजिए। ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर आप हमें देख रहे हैं, DAILY HUNT, Vodafone TV, JIO TV और JIO TV fibre 498 number के चैनल पर VNMTV को चौबीसों घंटे लगातार देखा जा सकता है। देखते रहिए वीएनएम, जुड़े रहिए वीएनएम के साथ। नमस्कार।